हेलो दोस्तों, Y Express YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जानेंगे पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में। दोस्तों आंतरिक संरचना कहने के मेरा मतलब है कि इस ये जो पृथ्वी है इसके अंदर के भाग के बारे में हम लोग जानेंगे, लेकिन इसको जानने से पहले हमको और भी कुछ जानना होगा जो कि हम यहाँ पर जान लेते हैं। दोस्तों पहले तो हम जान लेते हैं कि पृथ्वी का जो आकार है वो पूरा तरह से गोल नहीं है। उसका जो आकार है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार का है। इसको हम लोग बोलते हैं जियोड, ठीक है, यानी इसका मतलब होता है गोलाभ। इसका मतलब होता है गोलाभ। गोलाभ कहने का मतलब है दोस्तों कहीं ऊंचा और कहीं नीचा, लेकिन अगर हम पूरा एक तरह से शेप ले लिया जाए गोल तो उसको गोलाभ कहते हैं। मतलब पूरी तरह से गोल नहीं होता है, ठीक है, पूरी तरह से वो गोल नहीं होता है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, पूरी तरह से जब गोल नहीं होता है तो इसका जो ध्रुवीय व्यास और जो ध्रुवीय व्यास और रेखीय व्यास ये अलग-अलग होंगे। अलग-अलग इसलिए होंगे दोस्तों, व्यास कहने का मतलब है इस पार से इस पार तक, ठीक है, अंदर से। ये देखिए ऊपर का भाग है, लेकिन ये जो पृथ्वी है गेंद की तरह है, तो गेंद के इस पार से उस पार तक ये पूरा क्या हो जाता है, व्यास हो जाता है। ये भी क्या हो जाता है, व्यास हो जाता है, जहां से भी ले व्यास हो जाता है, ठीक है, पूरा, ठीक है, इसको अब व्यास कहते हैं। तो दोस्तों अगर हम जहां पर ऊंचा है तो यहाँ से लेंगे तो इसका व्यास कुछ और हो जाएगा, जहाँ गड्ढा है वहां से हम लेंगे तो इसका व्यास कुछ फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर जो होता है, यहाँ पर जो होता है भूमध्य रेखीय व्यास, भूमध्य रेखीय व्यास कहने का मतलब है ये वाला व्यास, ठीक है, ये व्यास, ये कितना हमारा बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर, बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर, ठीक है। लेकिन अगर यही पोलर व्यास, ये कहने का मतलब है ये हमारा कितना है, तो ये हमारा है बारह हजार सात सौ तेरह किलोमीटर। तो देख सकते हैं अगर पूरी तरह गोल होता तो सात सौ छप्पन और सात सौ तेरह ये अंतर हमें नहीं देखने को मिलता। तो आप समझ गए होंगे पूरी तरह से गोल नहीं है, आकार कैसा है तो जियोड है, ठीक है। तो ये हमारा जो है ये इसका व्यास हो गया। तो अगर व्यास हो गया तो इसका त्रिज्या भी होगा दोस्तों। तो त्रिज्या किसको कहते हैं, तो त्रिज्या जो होता है वो आधा होता है, ठीक है, आधा होता है, व्यास का आधा होता है। कहीं से भी ले लीजिए, यहाँ से ले लीजिए, इधर से ले लीजिए, लेकिन जो आधा होता है, बीच का पॉइंट होता है वो त्रिज्या होता है। तो त्रिज्या कितना होता है दोस्तों, जो पृथ्वी का जो त्रिज्या है वो पृथ्वी का त्रिज्या जो है छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है, ठीक है। तो आप आंकड़ा पर मत जाइएगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आंकड़ा आप देख सकते हैं कि ये जो है कुछ है, ये कुछ है। तो अगर इसके अनुसार निकालेंगे तो कुछ निकलेगा, इसके अनुसार निकालेंगे, अगर इसका आधा करेंगे तो कुछ निकलेगा, इसका आधा करेंगे तो कुछ निकलेगा, ठीक है। तो छह हजार तीन सौ सत्तर आप मानिए, ठीक है, इसका जो है त्रिज्या होता है। तो हमको पृथ्वी का जो स्ट्रक्चर पढ़ने वाले हैं, internal structure यानी आंतरिक संरचना, वो तो अंदर ही पढ़ेंगे और अंदर कहाँ तक, केंद्र तक का भाग को हम जानेंगे। कहीं से भी ले लीजिए, अगर यहाँ पर इस आकार का है तो ये चारों तरफ जो है इसी आकार का होगा, ये चारों तरफ इसी आकार का होगा, यहाँ फिर इसी आकार का होगा, यहाँ इसी आकार का होगा। मतलब कहने का मतलब है कि जो भी होगा वो चारों तरफ होगा, ठीक है। तो यहाँ केंद्र का भाग हम पढ़ेंगे। तो चलिए, लेकिन अब हम देख लिए दोस्तों, इसका त्रिज्या भी देख लिए, इसका व्यास भी देख लिए। एक चीज और जान लीजिए आप कि जब हम पृथ्वी के ऊपर का भाग पढ़ते हैं, ऊपर का भाग, ठीक है, ऊपर में भी कई है, जैसे सोम मंडल हुआ, समताप मंडल हुआ, मध्य मंडल हुआ, आयन मंडल हुआ, तो ये सब हम पढ़ते हैं। उसी तरह पृथ्वी के अंदर भी कई भाग हैं, उसको हम देखेंगे। तो दोस्तों पृथ्वी के ऊपर अगर हम एक सौ पैंसठ मीटर जाते हैं तो क्या होता है, एक डिग्री सेल्सियस हमारा माइनस होता है। यानी जितना तापमान अगर 22 है हमारी पृथ्वी तक पर, तो अगर एक सौ पैंसठ मीटर अगर हम ऊंचा जाते हैं तो एक डिग्री सेल्सियस तापमान घट जाता है, यानी 22 से 21 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, ठीक है, यानी घटता है एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर। उसी तरह पृथ्वी पर भी दोस्तों ऐसा ही होता है, मतलब पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के अंदर क्या होता है दोस्तों, पृथ्वी के अंदर क्या होता है कि अगर आप पृथ्वी के अंदर जाते हैं तो हर एक 32 मीटर पर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता है। पृथ्वी पर बढ़ेगा क्योंकि जब आप अंदर जाएंगे पृथ्वी के अंदर तो आपको गर्मी लगेगा, तो ये क्या हुआ, एक डिग्री सेल्सियस आपका बढ़ता है। लेकिन ऊपर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस घटता है। वहाँ एक सौ पैंसठ मीटर पर था और यहाँ पर 32 मीटर पर है, ठीक है, ये आप समझ गए। लेकिन ये हर जगह मान नहीं होता, इसका कुछ नियम है। देखिए ये जो 32 मीटर आप ऐसे मान सकते हैं, एवरेज जो है 32 मीटर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस घटता है, लेकिन हर जगह ऐसा नहीं होता है। पहले जो 100 किलोमीटर है, पहले जो 100 किलोमीटर है पृथ्वी के अगर हम अंदर जा रहे हैं 100 किलोमीटर जाएंगे तो वहां पर 12 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर बढ़ता है, पर किलोमीटर। वहीं अगर 100 से अगर 300 किलोमीटर जाते हैं तो 2 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर बढ़ता है। वहीं अगर 300 से 300 से 6370 हमने बताया था, 6370 किलोमीटर तक अंदर जाते हैं तो वहां पर 1 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर बढ़ता है। तो इस टाइप का है। लेकिन अगर आपसे एवरेज पूछा जाए तो 32 मीटर, बत्तीस मीटर अंदर जाने पर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता है, समझ गए? तो ये हमारा हो गया। अब चलिए हम लोग इसका internal structure के बारे में समझते हैं। देखिए ये पृथ्वी को अगर इस प्रकार से खोल दिया जाए, इस प्रकार से, तो ये हमारा क्या हो गया, ये, ये कैप है समझ लीजिए। अगर इसको हम लगा देते तो ये पृथ्वी है, इसको अब खोल दिया गया ताकि इसके अंदर के भाग को आप आराम से समझ सके। तो दोस्तों पृथ्वी के जो अंदर का भाग है वो पता कैसे चलता है? तो दोस्तों वो पता चलता है भूकंप, भूकंप से। देखिए भूकंप से कैसे पता चलता है, थोड़ा सा आप समझ लीजिए यहाँ पे भूकंप से कैसे पता चलता है। देखिए हम लोग जानते हैं कि भूकंप से जो हमारा तीन प्रकार का तरंग निकलता है, पी, एस और एल, ठीक है। पी मतलब हुआ प्राइमरी, सेकेंडरी और लब, ठीक है। ये लब तरंग इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि जो इस तरंग को खोजा था उस वैज्ञानिक का नाम लब था। तो प्राइमरी क्या है, ये हमारा ठोस, ये हमारा ठोस, द्रव और गैस तीनों में चलता है, ठीक है। पी, पी जो तरंग है वो तीनों अवस्था में चल सकता है, चाहे वो ठोस हो, द्रव हो या फिर गैस हो। एस तरंग जो है ये केवल ठोस अवस्था में ही चलता है, जहाँ ठोस होता है वहाँ ये एस तरंग जाता है, और एल तरंग जो है धरातल पर रहता है, ऊपर ऊपर रहता है, ठीक है। तो क्या पता कैसे चलता है दोस्तों कि इसी से पता चलता है कि अगर कहीं ठोस जगह पे भी तरंग जा रहा है तो समझ जाते हैं, अगर एस तरंग जा रहा है, अगर हमारा एस तरंग जा रहा है तो समझ जाते हैं कि ठोस है, ठीक है। ये आप समझ गए। तो इसी प्रकार से हमारा internal structure के बारे में पता चलता है। अब अभी भी मतभेद है, पूरी तरह से पता तो नहीं चल पाया है, लेकिन अभी भी मतभेद है कि क्या है, लेकिन यही तरंगों से पता चलता है, भूकंपीय तरंगों से। अब दोस्तों इसको अगर हम खोल देते हैं तो यहाँ आप, आपको तीन लेयर दिख, दिखता होगा, तीन लेयर दिखता होगा। ये जो ऊपर का भाग है, जो एकदम पतला सा आप देख सकते हैं, ये ऊपर का भाग, और दूसरा जो है ये है लाल वाला, और तीसरा जो है पीला वाला, यहाँ पूरा पीला वाला, ठीक है, तीसरा जो है पूरा पीला वाला, तीन भाग। तीनों भाग को हम कहते हैं क्या है दोस्तों, उसको हम देख लेते हैं। चलिए इसको हम यहाँ से समझते हैं, ठीक है। उसको ये देखिए हमारा शहर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये शहर है, ये समुंदर है, और इसके नीचे internal structure है, इसके नीचे सारा इंटरनल जो भी है वो है। तो इसका नाम भी कुछ होगा, चलिए उसको हम समझते हैं। ये फिगर भी आप समझ गए होंगे, इसी फिगर की तरह है, ठीक है, इसी फिगर की तरह ये भी है। ये हमारा पृथ्वी खोल कर दिखाया गया है और उसका ये डायरेक्ट नीचे दिखाया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर जो है शहर है, ठीक है, शहर है। तो देखिए जो यहाँ से जो हमारा पृथ्वी है वहाँ से 34 किलोमीटर, दूरी तक हम उसको भूपर पट्टी कहते हैं। चौंतीस से उनतीस सौ किलोमीटर तक हम मेंटल कहते हैं। और ये जो लाल और हल्का पीला देख रहे हैं, इसको मत देखिए, ये पूरे भाग को कोर कहते हैं। बाद में आपको बाहरी कोर और आंतरिक कोर बताएँगे, लेकिन अभी समझिए इसको कोर कहते हैं। और ये उनतीस सौ से जो हमारा भारत के छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर तक होता है। तो तीन भागों में बांटा गया है इसको, भूपर पट्टी, मेंटल और कोर। ठीक है, भूपर पट्टी आप जानते होंगे, कोई भी चीज़ अगर कुछ निकलता था, बचपन में हम पढ़ते थे कि भूपर पट्टी से ये मिलता है, भूपर पट्टी से वो मिलता है, तो समझ गए वो चौंतीस किलोमीटर अंदर तक का भूपर पट्टी हम कहते हैं। ठीक है, उसके आगे हम लोग मेंटल और उसके आगे, आगे कोर। अब दोस्तों क्या है कि क्या है दोस्तों कि जो भूपर पट्टी है इसको एक और नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं सियाल। सियाल कहने का मतलब है एस आई से क्या होगा दोस्तों, एस आई से हो जाता है सिलिकॉन, एस आई से सिलिकॉन। ठीक है, स्पेलिंग मत देखिएगा, लिखने में प्रॉब्लम हो रहा है, सिलिकॉन। और एल से क्या हो जाएगा हमारा, एल्युमिनियम, एल्यूमिनियम। ठीक है, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम। तो सिलिकॉन और एल्यूमिनियम जो है यहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए इसको हम लोग सियाल बोलते हैं। अब मेंटल की बात करें दोस्तों, मेंटल जिसको कि हम लोग हिंदी में आवरण बोलते हैं, इस एरिया को जो पीला है, ठीक है, इस एरिया को, तो यहाँ पर जो इसको मिटा देते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, हमने भूपर पट्टी हमने देख लिया दोस्तों, ये हमारा चौंतीस किलोमीटर तक है और इसको सियाल बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर सिलिकॉन और एल्युमिनियम की अधिकता होती है। अब अगर हम मेंटल की बात करें तो मेंटल जो है हमारा कितना उनतीस सौ किलोमीटर तक है, कब कहाँ से, चौंतीस से उनतीस किलोमीटर तक। और इस यहाँ इसको जो हम लोग बोलते हैं सीमा बोलते हैं। ठीक है, मेंटल तो बोलते हैं सीमा क्योंकि यहाँ पर सिलिकॉन और मैग्नीशियम, सिलिकॉन और मैग्नीशियम होता है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सीमा बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर मेंटल में। अब दोस्तों कोर की बात करें, यानी यहाँ से जो बीच का पूरा इस कोर के, तो इसको भी हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है, निकेल और फेरस। ठीक है, इसकी अधिकता ज़्यादा होता है तो नीफे बोलते हैं, निकेल और फेरस, समझ रहे हैं, लोहा, एफ ई मतलब लोहा, एन आई मतलब निकेल होता है, तो इसकी अधिकता अधिक होती है तो इसको हम लोग बोलते हैं। ये समझ गए इसको क्या क्या बोलते हैं। अब दोस्तों एक बात है कि यहाँ पर जो होता है, ये जो होता है, जो भूपर पट्टी है, ये ठोस अवस्था में होता है।
मेंटल जो होता है ये अर्ध तरल, अर्ध तरल, अर्ध तरल, तरल का मतलब होता है द्रव दोस्तों। द्रव, अर्ध द्रव मतलब पूरी द्रव, जैसे पानी क्या है, द्रव है, लेकिन पूरी तरह से भी पानी की तरह नहीं होता, कुछ उस पर गाढ़ापन होता है, इसलिए उसको अर्ध तरल बोलते हैं। और ये जो कोर है, यहाँ जो बाहरी कोर, आंतरिक कोर दिया गया है, ये ठोस और द्रव दोनों अवस्था में होता है, ठीक है, ठोस और द्रव दोनों अवस्था में होता है। देखिए ठोस और द्रव दोनों अवस्था में इसलिए होता है क्योंकि ये जो आंतरिक भाग है ये हमारा होता है ठोस, और जो बाहरी भाग है वो होता है द्रव। द्रव कहने का मतलब है ये पिघला हुआ, ठीक है, और ठोस कहने का मतलब हुआ कि ये एकदम जिस प्रकार लोहा देखते हैं उसी प्रकार ये ठोस होता है। सोच सकते हैं पृथ्वी का केंद्र का जो तापमान है वो कितना है दोस्तों, 6000 डिग्री सेल्सियस, और 6000 डिग्री सेल्सियस में भी यहाँ पर ठोस पाया जाता है। यहाँ पर ठोस इसलिए पाया जाता है क्योंकि यहाँ पर जो दबाव भी बहुत ज़्यादा है, दबाव के कारण यहाँ पर ठोस पाया जाता है। समझ गए। भूपर पट्टी, मेंटल और कोर, कोर में भी बाहरी कोर और आंतरिक कोर, जो अंदर में है उसको आंतरिक कोर और जो बाहर है उसको बाहरी कोर। आंतरिक कोर क्या होता है, ठोस होता है, बाहरी कोर द्रव होता है, यानी पिघला हुआ रूप में होता है। दोस्तों ये तो कोर की बात हुआ। साथ ही अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर मेंटल की, तो वो भी दो प्रकार के होता है, यानी दो भागों में उसको भी बांटा गया है। उससे पहले दोस्तों जो हमारा भूपर पट्टी और मेंटल के बीच में जो बॉर्डर है, भूपर पट्टी और मेंटल के बीच में जो बॉर्डर है, मेंटल और कोर के बीच में जो बॉर्डर है, इसका भी नाम याद रखना होगा। तो दोस्तों जो भूपर पट्टी और मेंटल के बीच में, भूपर पट्टी और मेंटल के बीच में जो बॉर्डर होता है उसको बोलते हैं मोहो, एम ओ एच ओ, ठीक है, मोहो डिसकंटिन्यूटी, यानी इसको बोलते हैं असंबद्धता, असंबद्धता, ठीक है, मोहो असंबद्धता, इंग्लिश में इसको डिसकंटिन्यूटी बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया, यहाँ लिख देते हैं डिसकंटिन्यूटी, ठीक है, डिसकंटिन्यूटी, असंबद्धता। उसी तरह मेंटल और कोर, ये हम समझ, आप समझ गए होंगे दोस्तों, ये पूरा आंतरिक और बाहरी अभी हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, आंतरिक और बाहरी हम बात नहीं कर रहे हैं। तो ये पूरा जो कोर है, मेंटल और कोर, मेंटल और कोर यानी क्रोड जिसको बोलते हैं, इन दोनों के बीच में भी ये जो बॉर्डर है दोस्तों, इस बॉर्डर का नाम जो है इसको बोलते हैं गुटेनबर्ग, ठीक है, विसाट असंबद्धता, गुटेनबर्ग विसाट असंबद्धता, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए भूपर पट्टी और मेंटल के बीच में जो लाइन है उसको बोलते हैं मोहो, और मेंटल और कोर के बीच में जो है वो उसको बोलते हैं गुटेनबर्ग विसाट असंबद्धता, ठीक है। अब दोस्तों थोड़ा सा हम और भी, क्योंकि लाइन बनेगा, हमने आपको बता दिया था पहले ही कि देखिए भूपर पट्टी में भी दो है, ऊपरी और निचली, ये ऊपरी हो जाएगा और जो नीचे है वो निचली हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह मेंटल में भी जो एक ऊपरी और एक नीचा हो जाएगा, और कोर को तो आप देख सकते हैं ये बाहरी और आंतरिक बनाया ही गया है, ठीक है, बाहरी और आंतरिक बनाया ही गया है। तो दोस्तों जो भूपर पट्टी में ही ऊपरी और निचली, भूपर पट्टी में ही ऊपरी और, इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं, ठीक है, समझ लीजिएगा। भूपर पट्टी में ही ऊपर का और नीचे का जो बीच में बॉर्डर है, ऊपर भूपर पट्टी और निचली भूपर पट्टी के जो बीच में बॉर्डर है उसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं कोनराड असंबद्धता, कोनराड असंबद्धता। अब दोस्तों ये तो हो गया। अब उसके बाद जो ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल के बीच में जो ये बॉर्डर है, ठीक है, ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल, इसको बोलते हैं रेपटी, रेपेटी, इसको क्या बोलते हैं, रेपेटी, ठीक है, असंबद्धता। अब दोस्तों कोर, जो आंतरिक कोर और ये जो बाहरी कोर, इसके बीच में जो है इसको बोलते हैं लेहमैन, ठीक है, इसको बोलते हैं लेहमैन, ठीक है। तो आपने ये समझ गया कि क्या होता है, ठीक है। यहाँ भी आप देख सकते हैं दोस्तों, ये क्रस्ट है यानी भूपर पट्टी, ये मेंटल है और ये कोर है, ठीक है। तो दोस्तों यही था हमारा आंतरिक संरचना, ठीक है।